Praise the Lord. परमेश्वर का धन्यवाद हो एक और बार उसने अवसर दिया उसके वचन में से सीखने का। आप सभी का मैं धन्यवाद देता हूं। और आज हम देखेंगे यशायाह और उसका 28वां अध्याय। पहली कुछ चार आयतें पढ़ें, जब पहली आयत पढ़ें फिर धीरे धीरे करके मैं आगे बोलूँगा।
घमंड घमंड के मुकुट पर हाय, जो एप्रैम के मतवालों का है और उनकी भड़कीली भड़कीली सुंदरता पर जो मुरझाने वाला फूल है, जो अति उपजाऊ तराई के सिरे पर दाखमधु दाखमधु से मतवालों की है।
भड़कीली, ठीक। यशायाह एक ऐसा भविष्यवक्ता है जिसने अपने समय में हर एक चेतावनी को आगे से आगे बोला। उसको पूर्ण रूप से परमेश्वर ने चुना ताकि इस्राएली जो गलतियां कर रहे हैं उन गलतियों को पहले से बता दे और इसराइल को चेतावनी देने के लिए कि तुम ऐसा ना करो, नहीं तो समय आएगा मैं तुम्हें नाश कर दूंगा। इस अध्याय से हम सीखेंगे कि एक मसीह किस तरह से परमेश्वर मसीह की अगुवाई करता है। लास्ट शुक्रवार के मैसेज में यही था कि प्रभु हमारी अगुवाई करता है, हमारे संग संग चलता है, उसे बहाता है। ये यहां पर हम देखेंगे अगुवाई करता है तो उसके साथ वो क्या-क्या बोलता है, चेतावनियां भी हैं। कई बार हम परमेश्वर का एक ही रूप देखना चाहते हैं जो है ब्लेसिंग, आशीष देता रहे और दया, यही सारी चीजें हम देखते हैं और सोचते हैं कि प्रभु बहुत अच्छा है, प्रभु अच्छा है, हमें ताड़ना देता है तो भी अच्छा है वो। पर आज प्रभु का हम क्रोध भी देखेंगे, किन के प्रति? जो प्रभु के ऊपर पूर्ण विश्वास नहीं करते उनके प्रति। और उसका क्रोध को हम हल्के में ना लें। कई बार हमारे जीवन को हम जीते हैं और कभी भी किसी के लिए भी कुछ भी बोल देते हैं। दूसरा यूहन्ना उसके पहले अध्याय में साफ लिखा है, ऐसा व्यक्ति जो भरमाने वाला है, गलत शिक्षा को प्रमोट करता है, परमेश्वर से आपको दूर ले जाता है, ऐसे व्यक्ति को यदि आप नमस्कार भी करते हैं, आप साझी हो गए उसके। कितना जीवन हमें सोच के चलना चाहिए, सोचिए। अगर कोई व्यक्ति हमें परमेश्वर से दूर ले जाता है और उस व्यक्ति के हम नमस्कार कर रहे हैं, बस उसमें लिखा हुआ है साहब क्या आप क्या है, उसके साझी हैं।
कितने लोगों से हम मिलते हैं, कितने लोग हमें परमेश्वर से दूर ले जाने की कोशिश करते हैं। मैंने पहले ही बताया था आपको, एक तरफ परमेश्वर है और दूसरी तरफ संसार है। संसार हमें खींचता है अपनी तरफ और उसके लिए वो हर एक प्रयास करता है कि हम परमेश्वर से दूर हो जाएं। शैतान का एकमात्र जो मसीह के ऊपर दाव चलता है वो कहाँ चलता है मालूम है? उसको निराश करके। जैसे ही वो निराशा में जाता है वैसे ही अलग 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 पाप उसके जीवन में आने लग जाते हैं। यहां पर भी वही परिस्थिति है। अब समय ऐसा है कि ये लोग गुलामी में हैं और न केवल इनको अश्शूर के राजा से खतरा था, बल्कि सबसे बड़ी बात इनको खुद से खतरा था। किस तरह से? ये लोग परमेश्वर से दूर हो चुके थे, पियक्कड़ हो चुके थे, मतवाले हो चुके थे, अपनी इच्छा के अनुसार अपने जीवन को चलाते थे, परमेश्वर को भूल चुके थे। सबसे बड़ा खतरा एक मनुष्य के लिए वो स्वयं खुद है। हम कई बार सोचते हैं कि अब क्या होगा, नई नई सरकारें बदल रही हैं, एक मनुष्य दिमाग में विचार आता है अब क्या होगा। हमें किसी सरकार से खतरा नहीं है, हमें सिर्फ अपने आप से खतरा है। अपने आप को हम सुधारें, अपने आप को बुराई से बचा के रखें, परमेश्वर आशीष देगा। हबक्कुक दो के चार में साफ लिखा है कि परिस्थिति कैसी भी गंभीर हो, उस समय पूर्ण रूप से इसराइल बेबीलोन के अधीन था। अन्याय हो रहा है, मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, और पूर्ण रूप से जो यहूदी लोग थे उनके ऊपर प्रोसिक्यूशन है, सताव है। ऐसे में परमेश्वर क्या बोलता है मालूम है? धर्मी जन विश्वास के द्वारा जीवित रहेगा। हमारे हाथ में परिस्थिति नहीं है, हमारे अनुकूल परिस्थिति नहीं है, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपको सिर्फ ये याद रखना है कि आपका जीवित परमेश्वर आपके साथ है। आज का वचन क्या बोलता है? ये घमंड के मुकुट पर हाय। सीखने वाली बात है। जो आज इनके ऊपर राजा बैठा है वो घमंड से भरा हुआ है, पूर्ण रूप से घमंड में है। किस घमंड में? एक अहम में चूर हो चुका है कि मुझे कोई हरा नहीं सकता, मुझे कोई पराजय नहीं कर सकता, मैं जगह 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 मैंने राज्य कर लिया है, मेरा राज्य बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अश्शूर का राज्य छोटा नहीं था, उसके साथ अलग अलग राज्य जुड़ते गए, जुड़ते गए। यहां पर प्रेम भी जुड़ गया उसके साथ।
जब लोग ताकतवर होते हैं तब कई लोग उनके साथ जुड़ जाते हैं अपने प्राणों को बचाने के लिए। वही हो रहा है यहां पर। पहली आयत में क्या बोलता है? हाय उस घमंड के मुकुट पर। भजन संहिता में साफ कहता है दाऊद राजा कि परमेश्वर को घमंड से चढ़ी हुई आंखों से घृणा है, खत्म कर देता है, नाश कर देता है उस घमंड से चढ़ी हुई आंखों को। और यहां तो वो घमंड कर रहा है किनके ऊपर विजय प्राप्त करके? परमेश्वर की निज प्रजा इसराइल के ऊपर विजय प्राप्त करके। भूल गया उनका कर्ता कौन है, जीवित परमेश्वर है, जो सदैव उनकी बातों को सुनता है, सदैव उनकी प्रार्थनाओं को सुनता है और उनके साथ चलना परमेश्वर को भाता है। वो उनकी अगुवाई करता है। और मिस्र देश से अगुवाई करके लेके आया था, दुश्मनों से बचाता हुआ लाया था, जंगली जानवरों से बचाता हुआ लाया था और पीछे आग का खंभा बनकर स्थिर खड़ा था। ये वही परमेश्वर है जिन्होंने इसको जीवित रखा, पूरी जाति को, और समृद्ध कर दिया, बढ़ा दिया। आज गलतियां इन इसराइल वालों की हैं कि जब समृद्धि में आ गए ये लोग, तब परमेश्वर को भूल के अपनी मस्ती, अपनी व्यभिचार, अपने गलत कामों में ये फंस गए। सातवीं आयत में इसकी, सातवीं आयत, इसमें लिखा है साफ साफ क्या करते थे ये लोग।
ये भी दाखमधु के कारण डगमगाते और मदिरा से लड़खड़ाते हैं। याजक और नबी भी मदिरा के कारण डगमगाते हैं। दाख
धन्यवाद। क्या लिखा है यहां पर? ये भी दाखमधु के कारण डगमगाते और मदिरा के कारण लड़खड़ाते हैं। ना केवल प्रजा पर कौन? याजक और नबी भी मदिरा के कारण डगमगाते हैं। कुछ बचा अब? जो अगुए हैं वो खुद बिगड़ चुके। शुक्रवार के प्रचार में यही कहा था, अंधे अगुए के पीछे जाओगे आपको गड्ढे में गिरा देगा। यहां पर परमेश्वर ने इनको नियुक्त करा, एक जिम्मेदारी दी कि तुम्हें मेरी प्रजा को सही सीख देनी है, और हुआ क्या? ये खुद बिगड़ गए। मेरा दोस्त रहता है कांगो के अंदर, वेस्ट अफ्रीका का देश है। पूरा देश क्रिश्चियनिटी को, मैक्सिमम पॉपुलेशन क्रिश्चियनिटी है, मसीह लोग हैं वहां पर, नामधारी मसीह। जो चीज वो बताता है मुझे, उस चीज से मेरे को मसीहों के चरित्र पर कई बार ऐसा लगता है कि ये धब्बा है। Total Congo, total Congo maximum वहां बताया जा रहा है कि कम से कम 80% वहां के जो लोग हैं वो प्रोस्टिट्यूशन में हैं।
व्यभिचार में है, वैसे कमाई करते हैं। कॉन्गो के अंदर कोई फैक्ट्री नहीं है, बाहर से माल इंपोर्ट करा जाता है और वहां पर बेचा जाता है। वहां का जो पास्टर है वो उनको घर पे बुलाओ आप, बुलाने की एक शर्त है, आप दारू की बोतल रखेंगे। घर में आएगा, दारू पिएगा, खाना खाएगा, उसको नॉनवेज भी चाहिए, उसके बाद प्रार्थना करेगा। सच्ची घटना बता रहा हूं मैं। क्या सीख दे रहे हैं वो? सिर्फ नाम के लिए बस यूं कर लेते हैं कि हमारे पास क्रूस है। पूर्ण रूप से भरे हुए हैं किसमें? अंधविश्वास में। उसकी वाइफ खुद, उसने वहीं से शादी करी है, christian है, पर क्या करते हैं मालूम है? उन क्रिश्चियनों को एक दे रखा है कि ये आत्मा आ जाए तो ये बोलना है तुम्हें, ऐसे ऐसे जो कोई अलग तरीके से गंडा ताबीज बोल लो या कुछ भी बोल लो, वो चीज़ वो मसीह कर रहे हैं। जादू विद्या, टोना टोटका, कैसे बोले हम उनको मसीह? यही कारण है कि कॉन्गो एक बहुत गरीब देश है, यही कारण, पनप नहीं रहे, क्योंकि परमेश्वर की मार उनके ऊपर है। इस्राएलियों को दिया सब कुछ, उसके बाद उन्होंने क्या करा? अपने जीवन को बिगाड़ लिया। और उसके बाद जब सब कुछ छिन गया तब हाय कर रहे हैं, हे प्रभु तू बचा। आज अवसर है, प्रभु हमें सिखाता है कि अपने जीवन को हम उसके पीछे चलाएं, उसकी आज्ञाओं के अनुसार। हमें परमेश्वर की आज्ञा सुननी है बस, सांसारिकता के पीछे नहीं भागना। यहां पर क्या हश्र होता है इनका, जो घमंड का मुकुट था, आप पढ़े चौथी आयत,
और उनकी भड़कीली सुंदरता का मुरझाने वाला फूल जो अति उपजाऊ तराई के सिरे पर है, वह ग्रीष्मकाल से पहले पके अंजीर के समान होगा, जिसे देखने वाला देखते ही हाथ में ले और निगल जाए।
क्या हो जाएगा वो? उनकी भड़कीली सुंदरता मुरझाने वाला फूल जो अति उपजाऊ तराई के भी सिरे पर है, वैसा हो जाएगा। मुरझाने वाला फूल जिसके ऊपर घमंड कर रहे थे, मेरा राज्य, मेरे अधीन सारे लोग, सारा पैसा मेरा, सब खत्म कर देगा प्रभु। कब? जब हम उसके दुहाई देंगे तब।
प्रभु चाहता है हम उससे व्यक्तिगत रूप से रिश्ता बढ़ाएं। सामूहिक रूप से तो हम हैं, पर व्यक्तिगत रूप से रिश्ता बढ़ाना बहुत जरूरी है। हम कई उदाहरण देखते हैं जहां पर बड़े-बड़े दास परमेश्वर के, जिन्होंने व्यक्तिगत रूप से परमेश्वर से रिश्ता बढ़ाया। दाऊद राजा को देख लो आप, दिन में सात बार परमेश्वर के नज़दीकी में आता था। दानियल को देख लो आप, कैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, अपनी कोठरी में जाके कमरा बंद करके प्रार्थना करता था। और सबसे बड़ा प्रभु यीशु मसीह को देख लो आप, लिखा है जंगलों में जाके वो आधी रात में परमेश्वर से प्रार्थना करता था। ये व्यक्तिगत रिश्ता है। जैसे ही हम उससे व्यक्तिगत रिश्ता बढ़ाते हैं, वैसे ही परमेश्वर हमें क्या करता है, आने वाले भविष्य के बारे में चेतावनियां देता जाता है। और सबने, जिन्होंने व्यक्तिगत रिश्ता बढ़ाया, सबको परमेश्वर ने भविष्य दिखाया। यह है परमेश्वर की खूबी, खूबसूरती देखिए आप। वो चाहता है हम भविष्य देखें, वो चाहता है कि भविष्य में क्या होने वाला है उसके दास को पहले मालूम होना चाहिए, और वो बताता भी है। यशायाह को भी बताया, व्यक्तिगत रिश्ता था इसका। यदि आप चाहते हैं कि आपका भविष्य में क्या होने वाला है, व्यक्तिगत रिश्ता बढ़ाएं। चौबीस घंटे दिए उसने हमें एक दिन के अंदर, दो घंटे चालीस मिनट उसको इस टाइम का दशवांश दें, ये जरूरी है। ये समय आ गया है अब कि हम उसकी आराधना में, उसके व्यक्तिगत रिश्ते में अपने जीवन को बढ़ाएं। तब जाके ये घटना, तब जाके ये चीज होगी कि जो मुकुट क्या था, घमंड से भरा हुआ मुकुट, उसको क्या कर देगा, वो खत्म कर देगा। क्या लिखा है यहां पर, उसकी भड़कीली सुंदरता मुरझाने वाले फूल के समान कर देगा, और पके हुए अंजीर के समान ग्रीष्मकाल में, जैसे गिर जाता है ना हल्का सा पेड़ अड़ाओ, बोला इतनी ही जान है उसके अंदर, दिख रहा है दूर से शोभायमान, क्या बहुत पैसा, इसको कोई नहीं गिरा सकता, पर हल्का सा धक्का लगा, शट नीचे। कब? जब हमारी प्रार्थना और हमारा व्यक्तिगत जीवन बढ़ता जाएगा तब होगा, ऐसे ही नहीं होगा। परिस्थितियों को पलटने के लिए हमारे विश्वास को स्थिर रखना बहुत जरूरी है। जब तक हमारा विश्वास स्थिर नहीं है तब तक हम उस नाव में बैठे हुए उन चेलों के समान है जो तूफान से डर रहे हैं। प्रभु यीशु मसीह के पास होने के बावजूद भी डर रहे हैं वो, क्योंकि नाव हिल रही है। अरे जीवन दाता प्रभु यीशु मसीह खुद साथ है, उसके बावजूद भी हे प्रभु हमें बचा, हे प्रभु हमें बचा। ऐसे विश्वासी ना बने हम कि प्रभु यीशु मसीह को दिल में रखते हैं, बगल में bible रखते हैं और उसके बाद बोलते हैं हे प्रभु हमें बचा, हे प्रभु हमें बचा। नहीं चाहिए ऐसा मसीह प्रभु को।
विश्वास रखें तो पूरा रखें, नहीं तो नहीं रखें। प्रभु कहता है अधूरा विश्वास पाप है। आप पाप के भागीदार होना चाहते हैं तो पूर्ण विश्वास रखें। परिस्थितियाँ बदल देगा वो, इतना सामर्थ्य है, उस पर विश्वास रख के देखें। आगे बोलता है वो, यहां पर कैसे लोग हो चुके हैं ये सातवीं आयत में, कि वह डगमगाते हैं और दाख मधु से उनको, दाख मधु ने उनको भुला दिया, वे मदिरा के कारण लड़खड़ाते और दर्शन पाते हुए भी भटक जाते हैं। ये कारण है दारू से दूर रहना है हमें। मदिरा लिखा है यहाँ पर, है ना, वाइन और, अ, क्या कहते हैं दाख मधु, दोनों है यहाँ। बोले इससे बच जा, दर्शन भी मिलेगा ना, भटक जाएगा। क्या लिखता है प्रभु इसके विषय में? नीति वचन निकाले और उसका तेईसवां अध्याय उनतीस से पैंतीस तक जल्दी से पढ़ें पूरा। इसकी विशेषता बताइए, जो लोग दारू का सेवन करते हैं या मदिरा का सेवन करते हैं उनके विषय में परमेश्वर क्या कहता है?
कौन कहता है हाय, कौन कहता है हाय, कौन कौन झगड़े रगड़े से फंसता है, कौन बकबक करता है, किसके आकरण घाव होते हैं, किसकी आँखें लाल हो जाती है, उनकी जो दाखमधु देर तक पीते हैं और जो मसाला मिला हुआ दाखमधु ढूँढने को जाते हैं। जब दाखमधु लाल दिखाई देता है और कटोरे में उसका कटोरे में उसका सुंदर रंग होता है, और जब वह धार के साथ उंडेला जाता है तब उनको ना देखना, क्योंकि अंत में वह सर्प के समान डसता है और करेत के समान काटता है। तू विचित्र वस्तुएँ देखेगा और उल्टी सीधी बातें बकता रहेगा। तू समुद्र के बीच ले-, लेटने वाले या मस्तूल के सिरे पर सोने वाले के समान रहेगा। तू कहेगा कि मैंने मार तो खाई परंतु दुखित न हुआ, मैं पिट तो गया परंतु मुझे कुछ सुधि न थी। मैं होश में कब आऊं तो मैं तो फिर मदिरा
ढूंढूँगा।
ढूंढूँगा।
क्या स्थिति है एक पीने वाले की? मार खाई, मुझे पता ही नहीं लगा, मैं होश में कब आऊं, क्यों दोबारा पी लूँ। ऐसा चाहते हैं क्या हम मसीहत? विशेष करके जो टीनेजर हैं उनके लिए मैं कहता हूं, अपने आप को बड़ा ना समझें। शैतान यही चाहता है आपसे। जैसे ही आप बारह तेरह साल के होते हो, चौदह साल के होते हो, किशोर अवस्था में आते हो, आपके अंदर शारीरिक बदलाव हो रहा है, आप सोचते हो कि अब आप बड़े हो गए हो। वही चीज शैतान इस्तेमाल करता है।
आपका वो अंदर ऐसा मन देता है कि आप अब बड़े हो गए हो, आपको अब किसी की बात सुनने की आवश्यकता नहीं। फिर आपकी इच्छा क्या होगी? जो बड़े करते हैं हम भी करके देखें। और शादी हो गई, आप तीस साल के हैं, आप चालीस साल के हैं, तो आपको कहीं भी bible नहीं कहते कि अब आप आज़ाद हो हर एक तरह का नशा करने के लिए, कहीं नहीं कहती। पर कई बाप क्या है, डांट देते हैं, ए, मैं बड़ा हूँ, मैं कर सकता हूँ, तू नहीं करेगा। देखा है मैंने ऐसे लोगों को। दिया है यहाँ bible में कहीं? नहीं दिया। चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है। हमारे सामने स्वर्ग राज्य जाने की कुंजी है, पर उस कुंजी को लगाएँ कैसे, इस्तेमाल कैसे करें, वो आना ज़रूरी है। आज हम सौभाग्यशाली हैं कि हमें bible दी जा रही है। वचन कहता है ऐसा समय आएगा तुमसे वचन ले लिया जाएगा। सोचिए उन लोगों के लिए कितना बड़ा मुश्किल होगा कि उनके पास वचन ही नहीं है, सिर्फ विश्वास से स्वर्ग जाएँगे। उठा लिया वचन, ले लिया। क्यों? बोला तुम मनुष्य जाति को मैंने वचन दिया, तुमने उसका आदर नहीं किया, सम्मान नहीं किया, तुम उससे कुछ सीखे नहीं, अब ये वचन ले लिया जाएगा। आज हम सौभाग्यशाली हैं कि हमें वो अवसर मिला है, वो ग्रेस पीरियड है कि हम अपने आप को बदलें। और यदि कोई मन के अंदर, यदि कोई विचारों के अंदर भी गलत बात है तो उसको निकाल दें। प्रभु नहीं चाहता हमें दंड देना, इसीलिए चेतावनियाँ देता है, सुधर जाओ नहीं तो मैं ऐसा कर दूँगा। लिखा है साफ साफ, यशायाह के अंदर साफ लिखा है। इसलिए यहां पर क्या बोलता है कि जब वह उसका इकतीसवीं आयत पढ़ रहा हूं मैं, जब दाख मधु लाल दिखाई देता है और कटोरे में उसका सुंदर रंग होता है, तब वह धार के साथ उंडेला जाता है, तब उसको ना देखना। क्योंकि हमारी आँखें क्या करती हैं, हमारे अंदर लालच पैदा करती हैं। देख के हमें पाने की इच्छा होती है। आप मत देखो, आपकी इच्छा नहीं होगी। किसी भी चीज की सुंदरता हो, उसको हम देखेंगे, हमारी इच्छा होगी कि इसको हम ले लें। हर एक व्यक्ति की अलग-अलग कमजोरी होती है, हर एक व्यक्ति की। कोई ये नहीं कह सकता मैं कमजोर नहीं हूं, सबकी अलग-अलग कमजोरी है। शैतान जानता है सबकी कमजोरियों को, उसको हम हल्कान में ना लें। पर हमारी ऊपर परमेश्वर की दया है, प्रभु यीशु मसीह की दया है कि वो हमारी कमजोरियों से खेल नहीं पाता। प्रभु हमें बार-बार नए वचन देकर सामर्थ्य देता है, शक्ति देता है और हम वहाँ से हट जाते हैं।
जैसे ही बुराई करने जा रहे होते हैं, जैसे ही वो लालच जो कमजोरी हमारे अंदर है शैतान दिखाता है, वैसे ही क्या करता है, परमेश्वर का आत्मा हमें पीछे से बोलता है गलत है, और हम रुक जाते हैं, हम पाप नहीं करते। यह परमेश्वर की दया है हम पर, हमारी योग्यता नहीं है, उसकी दया है कि वो चाहता है हमें स्वर्ग राज्य देना, इसलिए हमें बार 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 चेतावनी दे के सुधारता है। कह दिया था उसने इस्राएली जाति को कि तुम मेरी प्रजा हो और मेरी प्रजा उसके साथ जाएगी। उसके लिए करना क्या है? उनको शुद्ध करना है, इसलिए उनको चेतावनी देता। यहां पर क्या बोलता है कि वो अंत में क्या हो जाएगा? सर्प के समान डसेगी। ध्यान रख लेना, ये जो मदिरा तुम पी रहे हो ये सर्प के समान डस लेगी तुम्हें, पता नहीं लगेगा कब डस गई। यही कारण था इन लोगों का बहक जाना, बिगड़ जाना। अगुए ही ऐसे हो चुके थे। आगे पढ़े हम चौदहवीं अध्याय में।
इस कारण हे ठट्ठा करने वालों, यरूशलेम वासी प्रजा के हाकिमों, यहोवा का वचन सुनो।
हाँ, पंद्रहवीं पढ़े।
तुमने कहा है, हमने मृत्यु से वाचा बांधी और अधोलोक से प्रतिज्ञा कराई कराई है। इस कारण विपत्ति जब बाढ़ के समान बढ़ जाए बढ़ आए तब हमारे पास न आएगी, क्योंकि हमने झूठ की शरण ली और मिथ्या की आड़ में छिपे हुए हैं।
ठीक है, यहां पर इसका शीर्षक यदि देखा जाए तो सिय्योन में कोने का पत्थर, जिसको प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम जानते हैं। इस अध्याय में उसने बताया है कि हमारा छुड़ाने वाला प्रभु यीशु मसीह भी आएगा, जो हमें इन सारी बातों से छुड़ा लेगा। इसलिए बोलता है यहां पर, इस कारण वह ठट्टा, हे ठट्टा करने वालों, यरूशलेम वासी प्रजा के हाकिमों, यहोवा का वचन सुनो। कौन ठट्टा कर रहे हैं? बाहर वाले कर रहे हैं। यरूशलेम वासी जो हाकिम है, जो अधिकारी हैं, वो ठट्टा कर रहे हैं। और करके क्या सोच रहे हैं कि वो उनसे बड़े हैं। हम मजाक किसका बनाते हैं मालूम है? हमसे जो छोटा होता है। आपकी आर्थिक स्थिति से कोई बड़ा है, उसका मजाक बनाओगे आप? नहीं बना सकते। दो मिनट में बता देगा कि आपकी स्थिति उसकी नज़र में क्या है। मजाक हम उसी का बनाते हैं जिसको हम छोटा समझते हैं, जिसका हम आदर नहीं करते, जिसके लिए हम कुछ भी बोल सकते हैं, उसका मजाक बनाते हैं। यहां पर प्रभु यीशु मसीह को इन लोगों ने कुछ नहीं समझा, जबकि प्रभु यीशु मसीह ने सब कुछ करा।
मुर्दे को जिला उठाया, अंधों को आँखें दे दी, सब कुछ करा। सारे के सारे बीमारियाँ ऐसी ऐसी आई जिनको एक मनुष्य ठीक नहीं कर सकता था, पर प्रभु यीशु मसीह ने अपनी दया से ठीक करके दिखाया। दुष्टात्मा को भी निकाला। हर एक वो काम जो मनुष्य के सामर्थ्य से बाहर थे प्रभु यीशु मसीह ने करके दिखाया। उसके बावजूद भी इनका साहस देखिए आप, प्रभु यीशु मसीह का ठट्टा उड़ाया इन्होंने। कितना ज़्यादा सोच समझ के हमें को अपने जीवन को चलाना चाहिए। एक मसीह जब मसीह बनने के बाद या फिर मसीहत में चलने के बाद अपने जीवन को परमेश्वर से दूर रखता है तो परमेश्वर का ठट्टा उड़ाता है उसके जीवन से। दुनिया क्या बोलेगी? अरे मसीह है, पियक्कड़ मसीह, ये मसीह है, सिगरेट पीने वाला मसीह, ये मसीह को देखो गुटखा खाता है, इस मसीह को देखो गालियाँ बक रहा है, इस मसीह को देखो लड़के आया है अभी। बहुत से मसीह होते हैं ना, हम सुन नहीं सकते किसी की। क्यों? आप मसीह नहीं हो इसलिए आप सुन नहीं सकते, क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है सहो, एक दूसरे की सहो। तुरंत आवेश में आ जाते हैं और वो आवेश हमें ये बता देता है कि हम प्रभु की नज़दीकी में नहीं है, हमें उसके ऊपर विश्वास नहीं है कि बदला वो लेगा, हम खुद बदला लेते हैं। ये सारी बातें हमें परमेश्वर की नज़दीकी में कितना है ये दर्शाती हैं। इसीलिए प्रभु यहां पर क्या बोलता है कि अपने आप को जांचें। और एक व्यक्ति खुद अपने आप के बारे में जितना जानता है दूसरा नहीं जानता। हम दूसरे के सामने कई चेहरे हैं हमारे, कई चेहरे। मसीहों के साथ अलग चेहरा है, संसारिक लोगों के साथ अलग चेहरा है, अपने खास मित्रों के साथ अलग चेहरा है, हमारे अलग-अलग चेहरे हैं। पर प्रभु यीशु मसीह हमारे सारे चेहरों को जानते हैं, याद रखना। आप उससे झूठ नहीं बोल सकते। उसके सामने आप अपने आप को ऐसे प्रेजेंट नहीं कर सकते कि आपसे बड़ा धर्मी कोई नहीं। आज का वचन थोड़ा सा कठोर है, पर परमेश्वर जिस तरह से इसराइलियों से प्यार करता है, ऐसे ही हम सबसे प्यार करता है। उसी ने वचन दिया है। वो चाहता है दोबारा एक और बार ये संडे अवसर जो उसने दिया है हमें, अपने आप को जांचे। अगर अभी भी कोई चीज बाकी है जो हमें परमेश्वर के उस प्रेम से दूर करती है, उसको तुरंत निकाल दें, तुरंत। नहीं तो उस आशीष को हम भूल जाएँगे जो वह हमें देना चाहता है, उससे वंचित रह जाएँगे हम। मैं फिर कह रहा हूं आपको, आशीष और धनवान दोनों अलग-अलग बातें हैं। आशीष को पैसे से कभी ना तोलें।
परमेश्वर आपको आशीषित करता है, इसका मतलब यह है कि आप स्वस्थ हैं, आपकी संतानें हैं, आपको उसने अपने भय में रख रखा है, आप बुराई से बचते हैं, आप पाप नहीं करते और आप स्वर्ग जाने के योग्य हैं। यह है आशीष। पर हम मनुष्य होने के नाते, सांसारिक होने के नाते हम क्या सोचते हैं? हमारे पास कार है, हमारे पास घर है, हमारे पास बंगला है, हमारे पास इतना पैसा है, हम आशीषित हैं। पैसा तो नॉन christian भी कमा रहा है, हमसे ज़्यादा कमा रहा है, उसको हम आशीषित बोल सकते हैं क्या? उसको क्यों नहीं बोलते? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह उस पर नहीं है। पर जैसे ही हम मसीह में आते हैं, वैसे ही इन सारी परिभाषाओं को बदल देते हैं। प्रभु चाहता है कि हम अपने आप को दोबारा एक और बार जांचें। आप इसमें क्या लिखा है, सोलहवीं आयत पढ़ें।
इसलिए प्रभु यहोवा यूँ कहता है, देखो मैंने सिय्योन में नींव का एक पत्थर रखा है, एक परखा हुआ पत्थर, कोने का अनमोल और अति दृढ़ नींव के योग्य पत्थर, और जो कोई विश्वास रखे वह उतावली ना करेगा।
ये बात जो कोई विश्वास करे वो उतावली ना करेगा। जल्दबाजी, आज विश्वास करे प्रभु कल मेरे को आशीष दे, करते हैं ना बहुत से। सच्ची घटना बताता हूँ, मेरे पास एक प्रार्थना के लिए आया कि मेरी प्रार्थना करो। ठीक है साहब, प्रार्थना कर दी, काम हुआ नहीं। बोला आपका यीशु तो सुनता ही नहीं है। बोला आप मुझे प्रार्थना की जरूरत नहीं है, प्लीज़ आप दोबारा प्रार्थना ना करें। उतावली, उस विश्वास को परखा ही नहीं। हो तो अभी हो, नहीं तो मुझे जरूरत नहीं है। ऐसे लोगों को प्रभु को भी जरूरत नहीं है जो उतावली से आते हैं, जल्दबाजी। क्यों? क्योंकि यहां आने के बाद उनको कहीं और भी ढोकने जाना है। यह है सच्चाई। और ऐसे कई हैं, कई सब जगह करते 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 करते, चलो यहां भी, यहां से भी थोड़ी आशीष ले लें। ऐसे लोगों को प्रभु नहीं चाहता। वचन कह रहा है, मैं नहीं कह रहा। क्या बोलता है यहां पर कि इसलिए प्रभु यहोवा यों कहता है, देखो मैंने सिय्योन में नींव का एक पत्थर रखा है। उस प्रभु यीशु मसीह के विषय में भविष्यवाणी यही है। बोला उस पत्थर को मैंने रख दिया जिसको कोई टाल नहीं सकता। ठीक, कॉर्नर स्टोन, अगर कोई, हम में से बहुत हैं जो बिल्डिंग का काम जानते हैं, बनाते भी हैं, आपको मालूम है कि कॉर्नर स्टोन कितना महत्वपूर्ण होता है। पूरी बिल्डिंग को सीधा आड़ा टेढ़ा करने के लिए वो ज़रूरी है। अगर वो टेढ़ा हो गया, बिल्डिंग टेढ़ी हो जाएगी।
बहुत जरूरी है उस पत्थरों को सेट करना। बोला वो पत्थर मैंने रख दिया है जिसके ऊपर तुम्हारा क्या बनेगा? विश्वास रूपी घर बनेगा। और कोने का अनमोल और अति दृढ़ नींव के योग्य पत्थर है वो, एकदम दृढ़ नींव है। अगर उसके ऊपर हमने अपनी नींव रख दी, कोई हिला नहीं सकता। कुछ भी हो जाए, फिर कितनी भी परेशानी आ जाए, कितनी भी सरकारें बदल जाएं, कितने भी हाकिम बदल जाएं, कुछ भी हमारा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो नींव हमने किसको चुना है? हमारे प्रभु यीशु मसीह को। उस नींव को जब हमने चुन लिया तो हमारा विश्वास रूपी जो घर है स्थिर रहेगा। ऐसी कहानी नहीं बताई परमेश्वर ने, है? प्रभु यीशु मसीह बोला था ना, दो व्यक्ति थे जिन्होंने क्या करा, एक ने चट्टान पे घर बनाया और दूसरे ने बालू पे बनाया। लहर आई, तूफान आया, और जो चट्टान का घर था वो स्थिर रहा और जो बालू का था वो गिर गया। हमको याद रखना है कि हमें कहाँ घर बनाना है। जिस नींव पे, जिस चट्टान पे हमने घर बनाया वो क्या प्रभु यीशु मसीह है? और यदि प्रभु यीशु मसीह है तो विश्वास रखें, उतावली ना करें, आपको प्रतिफल जरूर मिलेगा। ये परमेश्वर का वचन है और जो कभी टलता नहीं। उसकी दया देखिए आप, कितना ज्यादा एक सरलता से हमें समझाता है, एक एक चीज हमें समझाता है कि एक मनुष्य को कैसे अपने जीवन को चलाना चाहिए, किस तरह से वह आशीष का भागीदार होगा, किस तरह से परमेश्वर की व्यवस्थाओं पे चलेगा तो वह उद्धार पाएगा और अनंत काल में जाएगा, स्वर्ग राज्य मिलेगा। हर एक चीज को सरलता से समझाता है। बोला मैं हूं तुम्हारे साथ, तुम अकेले नहीं कर पाओगे, मैं हूं तुम्हारे साथ। उस बात पे विश्वास रखो कि मैं हूं तुम्हारे साथ। और आज भी हमें यह विश्वास होना चाहिए कि प्रभु यीशु मसीह है हमारे साथ। कोई भी परिस्थिति क्यों ना आ जाए, वो दृढ़ चट्टान जिसके ऊपर हमने नींव रखी है, जो हमारा नींव का पत्थर है, हमारे साथ है। कोई हिला नहीं सकता हमें, कोई गिरा नहीं सकता हमें, क्योंकि जो कोई विश्वास रखे वह उतावली ना करे, और मैं न्याय की को डोरी और धर्म के को साहुल ठहराऊंगा, और तुम्हारा झूठ का शरण स्थान ओलों से ढह जाएगा और तुम्हारे छिपने का स्थान जल में डूब जाएगा। जब मैं न्याय करने आऊंगा तो जिस झूठे स्थान में तुम छिपे हुए हो खत्म कर दूंगा। है ना, बहुत से वचन ऐसे ही नहीं लिखता कि प्रभु मैं तो तेरा नाम लेता था, और प्रभु क्या बोलेगा, मैं तुझे नहीं जानता।
कब होगा ये? जब उसने उस झूठ के ऊपर अपना नींव रखी है। पर उस शरण स्थान को खत्म कर दूँगा मैं, जहाँ पर तुम आज शरण लेके बैठे हो, मुझसे छिप के बैठे हो। प्रभु यीशु मसीह का प्रेम भी है तो प्रभु यीशु मसीह का न्याय भी है। चुनाव हमारे हाथ में है। क्या हम उसके प्रेम में भागीदार होकर आशीषित हो जाएँ या उसके न्याय के समय तक इंतजार करें? आज अवसर है, उसके प्रेम में भागीदार हो जाएँ और परमेश्वर की उन आशीषों को पालें। नहीं तो समय आएगा न्याय का जब मौका नहीं देगा। परमेश्वर इन छोटे से वचन से हम सबको आशीषित करें। आइए प्रार्थना करें। हे हमारे प्रभु, हम सबको संभाल कर रखते हैं, इसलिए आपका धन्यवाद ईश्वर। सब कुछ आपके हाथों में सौंपते हैं मेरे प्रभु। मेरे प्रभु यहाँ बैठे हर एक विश्वासी को आपके हाथों में सौंपते हैं ईश्वर, और धन्यवाद देते हैं मेरे प्रभु आपके इस वचन के लिए जो आपने हमें दिया ईश्वर। परिस्थिति कैसी भी क्यों ना हो मेरे प्रभु, आप हमेशा हमारे संग हैं, आप हमेशा हमारे साथ हैं। और मेरे प्रभु हमारा विश्वास रूपी दृढ़ गढ़ जो गढ़ है ईश्वर, वो आपके ऊपर बना है ईश्वर। आप ही हमारे नींव के पत्थर हैं मेरे प्रभु। हम विश्वास रखते हैं मेरे प्रभु, उतावली नहीं करते। देर हो या कितना भी समय लगे मेरे प्रभु, न्यायी आप हैं, न्याय आप ही करेंगे मेरे प्रभु। हमारे अधर्मों को जानते हुए भी आप हम पर दया करते हैं, इसलिए आपका धन्यवाद देते हैं ईश्वर। हमारे पापों को जानते हुए भी मेरे प्रभु आप हमें फिर एक और नया मौका देते हैं, इसलिए आपका धन्यवाद देते हैं ईश्वर। मेरे प्रभु आपका बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं ईश्वर। इतना अनोखा प्रेम आपने हमसे किया, ऐसा कोई परमेश्वर दूसरा नहीं है ईश्वर। मेरे प्रभु आप सब कुछ छोड़कर हमारे लिए आए ताकि मेरे प्रभु हम लोग स्वर्ग राज्य जा सकें ईश्वर। आपकी दया, आपकी करुणा हमेशा निरंतर मेरे प्रभु इस कलीसिया पे और आपके हर एक विश्वासी पे बनी रहे। जो ऑनलाइन देखते हैं मेरे प्रभु, उन लोगों के लिए प्रार्थना करता हूँ, आशीषित करना, ये वचन उनके दिलों में घर करे मेरे प्रभु, और वचन के अनुसार मेरे प्रभु अपने जीवन को बदलने की कोशिश करें मेरे प्रभु। मेरे प्रभु सिर्फ हम इच्छा कर सकते हैं, सहायता देने के लिए आपका सहायक पवित्र आत्मा हमारे साथ है ईश्वर, और उसी के द्वारा हम बदल सकते हैं ईश्वर। सारी आदर महिमा आपको देते हैं ईश्वर, प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।